अगर आप एक टेकी नहीं है, मतलब आपको कंप्यूटर का ज़्यादा नॉलेज नहीं है और आपको समझ में नहीं आता कि मेरे काम के हिसाब से मुझे कौन सा कंप्यूटर लेना चाहिए, मेरे को कौन सा cpu लेना चाहिए, रैम कितना लेना चाहिए, स्टोरेज मुझे कौन सा रखना है और कितना रखना है, तो आज का वीडियो पूरा एंड तक देखिए। और मेरा प्रॉमिस है कि आपको सारे पॉइंट्स क्लियर हो जाएंगे और आप जब भी नेक्स्ट कंप्यूटर लेने जाएंगे तो आपको कहीं भी कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। तो चलिए अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं जो भी आपको स्पेक्स बताऊंगा ये आपको ब्रांडेड पीसी में भी मिल जाएगा। मतलब जैसा आपको मालूम है कि एच पी, डेल और लेनोवो इस टाइप की जो कंपनीज हैं वो आपको ब्रांडेड पीसी प्रोवाइड करती हैं, उसमें भी ये स्पेक्स आपको मिल जाएगा। इसके अलावा आप उसको असेंबल भी करा सकते हैं, मतलब अपने पास के कोई कंप्यूटर शॉप में आप जाइए और इन सारे पार्ट्स का रेट लीजिए और उनको बोलिए वो आपको कंप्लीट असेंबल कर देंगे, कुछ एक्स्ट्रा चार्ज लेंगे और वो भी कंप्लीट आपको कंप्यूटर बना के दे देंगे। तो ये दोनों तरीका है जहाँ से आप कंप्यूटर ले सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि आपको कौन सा स्पेक्स के साथ जाना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर हम देखेंगे कि आपका काम किस टाइप का है। मान लीजिए आप एक स्कूल गोइंग स्टूडेंट हैं, मतलब आप सेवन्थ एट्थ में जाते हैं और आपको एक कंप्यूटर चाहिए जो कि बिल्कुल एंट्री लेवल का हो, यानी बजट आपका काफ़ी कम है, तो आपको कौन सा स्पेक्स लेना चाहिए। तो cpu यहाँ पर आप लेंगे, अगर आप इंटेल साइड से बात करें तो इंटेल पेंटियम गोल्ड आप ले सकते हैं, या AMD की बात करें तो AMD Athlon 3000G इस टाइप का cpu आप ले सकते हैं। दोनों रफली 6000 के आसपास आपको मिल जाएगा। और पूरा पीसी बिल्ड का बात करें तो आप सत्रह अठारह हज़ार रुपये में आराम से ही आपका बन जाएगा, या फिर आपको ब्रांडेड में भी मिल जाएगा जिसमें मॉनिटर इंक्लूड नहीं रहेगा। बाकी कंप्यूटर आपको सत्रह अठारह हज़ार में बिल्कुल मिल जाएंगे। रैम की बात कर लें तो रैम आपको यहाँ पर चार जी बी का लेना ही लेना है। कोई बोले आपको दो जी बी तो बिल्कुल भी मत लीजिए, चार जी बी मस्ट है, वो आपको लेना ही है। अगर स्टोरेज की बात करें तो यहाँ पर आप पाँच पाँच सौ जी बी का आप एच डी डी लगा सकते हैं। एक टी बी का लगा लेंगे तो वेल एंड गुड है, बाकी फाइव हंड्रेड जी बी भी आप लेंगे तो वो मोर देन इनफ है, उतना आप ले सकते हैं। एक पॉइंट और एस एन पी एस यानी जो पावर सप्लाई है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जितने भी आपके कंप्यूटर के कंपोनेंट्स होते हैं सबको पावर यही सप्लाई करता है, तो इसको बिल्कुल आपको देख के चूज़ करना है। तो यहाँ पर मैं मिनिमम रेटिंग बता रहा हूँ कि आपको ढाई सौ वाट कम से कम आपको एस एन पी एस यहाँ पर चाहिए ही चाहिए, उससे ऊपर चल दीजिए, उससे नीचे बिल्कुल भी आपको नहीं जाना है, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। अब बात करते हैं हमारा नेक्स्ट सिनारियो। मतलब मान लीजिए कि आप कॉलेज स्टूडेंट को हैं, आप कॉलेज में आपको प्रोजेक्ट का काम है या इस टाइप का आपके काम रहते हैं, तो आपको कौन सा कंप्यूटर लेना चाहिए। तो यहाँ पर आपको मिनिमम जो cpu लेना है वो आई थ्री लेना है, वो भी रफली टेन जनरेशन, टेंथ इलेवन ट्वेल्थ जो आपकी मर्जी वो लीजिए, मिनिमम आपको टेंथ के साथ जाना है। राइजन के साथ जाना तो आप राइजन थ्री थर्टी वन हंड्रेड इस टाइप का प्रोसेसर के साथ जा सकते हैं। रैम की बात करें तो यहाँ पर आपको भी चार जी बी रैम में आपका काम चल जाएगा। आठ जी बी लेंगे तो बहुत अच्छी बात है, बाकी चार जी बी में भी आपका काम चल जाएगा। सेम स्टोरेज की बात है, अब आपको अपने काम के हिसाब से देखना है, बाकी पाँच सौ जी बी जो एच डी डी है उसमें भी आपका काम चल जाएगा। लेकिन यहाँ पर एस एन पी एस जो आप लेंगे, पावर सप्लाई जो लेंगे वो कम से कम तीन सौ वाट का लेंगे। आपको टू फिफ्टी वाट का नहीं लेना है, आपको थ्री हंड्रेड वाट का लेना है। इस आप स्पेक्स का जाइए, आपका काम आराम से चल जाएगा।
अब आप कॉलेज में ही काम करते हैं बट आपका काम थोड़ा प्रोफेशनल है, मतलब आपका कोई कोडिंग का काम है या फिर कोई एनिमेशन काम है या ग्राफिक्स का डिज़ाइनिंग काम करते हैं, अगर आपका इस टाइप का कोई काम है तो आपको लेना चाहिए आई फाइव, वो भी आई फाइव मिनिमम से मिनिमम नाइन जनरेशन, वैसे मैं रिकमेंड करूँगा टेन जनरेशन। तो आप देख लीजिए I five nine generation, ten generation, eleven generation आपके बजट पे है, मिनिमम आपको वहाँ पर जाना चाहिए। या फिर आप राइजन फाइव थर्टी फाइव हंड्रेड इस टाइप का आप ले सकते हैं। रैम की बात करें तो आपको आठ जी बी का रैम कंपलसरी है, उससे कम बिल्कुल आपको नहीं लेना। और आठ जी बी का एक सिंगल स्टिक लीजिए, ताकि इन फ्यूचर जब आप अपग्रेड करें तो आठ जी बी का एक और स्टिक आप वहाँ पर लगा लेंगे। तो आठ जी बी का आपको यहाँ पर सिंगल आपको रैम लेना है। स्टोरेज आपको एक टी बी का एच डी डी लेना है, क्योंकि जिस टाइप का आपका काम है आपको स्टोरेज की ज़रूरत तो पड़ेगी ही पड़ेगी। और अगर थोड़ा बहुत आपका बजट है तो थोड़ा आप एस एस डी भी लगा सकते हैं, यानी टू फिफ्टी सिक्स जी बी का एस एस डी लगा लीजिए। चाहिए तो टू फिफ्टी सिक्स जी बी का एस एस डी और पाँच सौ जी बी का आप एच डी डी इस टाइप का लगा लीजिए। या फिर आइडियल कंडीशन है टू फिफ्टी सिक्स जी बी का एस एस डी और एक टी बी का H D D. S N P S जो आप लेंगे, पावर सप्लाई जो लेंगे, आप मिनिमम फोर हंड्रेड वॉट का लेंगे। हालांकि मैं यहाँ पर थोड़ा वॉट आपको बढ़ा के बता रहा हूँ, बट ट्रस्ट मी आप रखिए, बहुत काम आता है, ये बहुत ज़रूरी है। इससे कम वॉट आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है। अब आपका ये रिक्वायरमेंट तो है ही, पर आपको video editing या इस टाइप का भी काम करना है। मोस्टली आजकल किसी न किसी प्लेटफॉर्म के लिए आदमी वीडियो तो बनाता है और उसको फिर एडिट भी करना पड़ता है। तो आप सेम स्पेक्स के साथ भी जा सकते हैं, या फिर बेस्ट है कि आप यहाँ पर ए पी यू ले लीजिए। ए पी यू जैसा आप राइजन, आप इंटेल की तरफ से देखें तो I five ten four hundred F ये आप ले सकते हैं, या फिर आप Ryzen five five six double zero ले लीजिए। इस टाइप का ए पी यू के साथ जाइए तो क्या आपका एडिटिंग का भी काम हो जाएगा, मतलब मल्टीटास्किंग काम हो जाएगा, और आपके कॉलेज के सारे वर्क, एनिमेशन वगैरह काम, कोडिंग तो हो ही जाएगा। पर अगर आपको हाई लेवल का एडिटिंग करना है, मतलब टू के या फोर के में आपको video editing करना है, तो यहाँ या तो आप प्रोसेसर वहाँ पर अपग्रेड कर लीजिए, या उससे बेटर है कि सेम स्पेक्स के साथ जाइए और वहाँ पर एक ग्राफिक्स कार्ड लगाइए, क्योंकि ग्राफिक्स कार्ड बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ग्राफिक्स कार्ड भी मिनिमम आप ट्वेंटी सिक्सटी या थर्टी सिक्सटी जैसा ग्राफिक्स कार्ड लगाइए, ताकि बिल्कुल आपका काम अच्छे से हो सके। बट अगर अभी आपका बजट थोड़ा सा टाइट है या फिर ग्राफिक्स कार्ड का जो रेट आपको पता ही है इतने ज़्यादा एक्सपेंसिव चल रहे हैं, तो भी आपको मिनिमम सिक्सटीन सिक्सटी टी आई या सिक्सटीन सिक्सटी सुपर इस टाइप का ग्राफिक्स कार्ड लगाएंगे। और अगर आप जो मैं आपको, अ, cpu बता रहा हूँ उसका तो आप पेयर करेंगे तो आपका काम आराम से चल जाएगा। उसके अलावा आपको बिल्कुल भी कहीं पर लैग नहीं चाहिए, किसी टाइप का कोई झंझट नहीं चाहिए, तब ग्राफिक्स कार्ड लगाइए और उसका तो आई सेवन के सीरीज के साथ चल दीजिए। आई सेवन आप लगा लीजिए तो कहीं भी कोई दिक्कत नहीं आएगा, आराम से आपका एडिटिंग का काम हो जाएगा, आराम से आपका फोटो एडिटिंग का काम हो जाएगा, एनिमेशन काम हो जाएगा, मतलब कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगा। हालांकि आई फाइव के साथ भी जब आप ग्राफिक्स कार्ड को पेयर करेंगे या राइजन फाइव के साथ भी आप ग्राफिक्स कार्ड को पेयर करेंगे तो आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगा।
तो आप वहाँ पर देख लीजिए कि आपको cpu कौन सा लेना है, बट वहाँ पर मेरा रिकमेंडेशन है ग्राफिक्स कार्ड आप लीजिए ही लीजिए। ये कुछ स्पेक्स हो गए जो आप अपने काम के हिसाब से अपने कंप्यूटर में ले सकते हैं, चाहे आप ब्रांडेड लीजिए चाहे असेंबल कराइए, जैसी आपकी मर्जी, आप इसके साथ जा सकते हैं। और ये जो भी मैं आपको बताया हूँ ये मैं आपको मिनिमम रिक्वायरमेंट बताया हूँ, मतलब आप इससे नीचे मत जाइए क्योंकि परफॉर्मेंस नहीं मिलेगा। बाकी अगर आपको जो अपग्रेड करना है तो वो तो फिर आपकी मर्जी, आपकी इच्छा और आपका बजट उस पर डिसाइड करता है। यहाँ पर मैं आपको मिनिमम स्पेक्स बताया कि इससे आपको नीचे बिल्कुल भी नहीं जाना है। तो बस यही था आज के वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे एक लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। Take care.